देश भर में मनाये जा रहे 75 वी गंतंत्र दिवस के शुभवसर पर समाजवादी पार्टी बरेली के महानगर उपाध्यक्ष मुहम्मद खालित खान बाबुजी ने सभी प्रदेश एवं देशवासियों को 75 वी गंतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाय देते हुए कहा कि 26 जन्वरी 1950 को हमारे देश भारत ने समविधान लागू किया गया था और भारत देश को गंराज्य का दर्ज़ा प्राप्थ हुआ था समाजवादी पार्टी बरेली के महानगर उपाध्यक्ष मुहम्मद खालिद खान बाबुजी ने कहा कि पूरी दुनिया में भारत के सम्विधान से बहतर कोई सम्विधान नहीं है आज इस भारतिय सम्विधान के लागू होने की 75 वी वर्षगात जिसको भारत वर्ष में 26 जनवरी के रूप में मनाया जाता है समाजवादी पार्टी के महानगर उपाध्यक्ष मुहम्मद खालिद खान बाबुजी ने देश में मनाय जा रहे 75 वे गंतंत्र दिवस्ती समाजवादी पार्टी की ओर से एवं मुहम्मद खालिद खान बाबुजी के परिवार की ओर से समस्त देश्वासियों को बंतंत्र दिवस की हार्दिक शुपकामनाय देते हुए कहा कि 26 जन्वरी का दिन हर भारतिय के लिए बेहत खास होता है 26 जन्वरी को सभी भारतिय राष्ट्रिय पर्व के रूप में मनाते हैं ये दिन भारतिय नागलिकों को लोगतांत्रिक रूप से अपनी सरकार चुनने की शक्ती को दर्शता है भारत के इतिहास में ये दिन कई तरह से महत्वपून है यही वजह है कि इस दिन को पूरा देश हर्शोलास और उत्साह के साथ मनाता है इस राष्ट्रियत योहार की अपनी अलग खासियत है समाजवादी पार्टी के महानगर उपाध्यक्ष खालिद खान बाबुजी ने समाजवादी पार्टी की ओर से सभी देशवासियों को 75 गंतंत्र दिवस्ती हार्दिक शुपकामनाय देते हुए कहा को चकते हैं माजवादी दिवस्ती है